हेलो स्टूडेंट्स, मैंने पीछे पिछले एक वीडियो में बताया था कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जो इंटर और मैट्रिक के परीक्षा लेने वाला है, यानी मैट्रिक और इंटर मतलब class 10th और क्लास 12th के जो परीक्षा लेने वाला है 2024 में, उसके लिए एग्ज़ाम का पैटर्न बदल दिया गया था। इसको लेके पिछ, पिछले बार हम लोग एक वीडियो बनाए हुए थे जिसमें ये कंफर्म नहीं था, वहाँ था रिकमेंडेशन भेजा गया, सुझाव भेजा गया था कि क्या ऐसा किया जा सकता है, उसको लेके मैंने वीडियो बनाया था। आज उस खबर की पुष्टि हो गई, आज ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि अब परीक्षा आपकी उसी मोड में होगी। यानी हमने जो हम लोगों ने जो अनुमान लगाया था उस समय अनुमान था, वो हो सकता है वो कंफर्म भी होता, हो सकता है नहीं कंफर्म होता, वो अनुमान लगाया गया था क्योंकि सीएमओ को भेजा गया था, चीफ मिनिस्टर ऑफिस को भेजा गया था। आज उस पर मुहर लग गया है और अब आपकी परीक्षा उसी मोड में होगी जैसे हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था। अब देखिए क्या है तरीका, उसको समझने का जरूरत है। क्या क्या दिया है इसको अच्छे से समझने की जरूरत है। बोलता है कि क्लास ट्वेल्थ का यानी इंटरमीडिएट का और टेंथ का जो एग्जाम 2024 में होने वाला है वो अब ओएमआर सीट में नहीं होगा, यानी उनको ओएमआर सीट नहीं मिलेगा। ओएमआर सीट नहीं मिलेगा तो ऑब्जेक्टिव कहाँ करेंगे? तो याद रखिएगा उनको एक आंसर सीट मिलेगा और आंसर सीट में ही उनको 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना और 50 सब्जेक्टिव क्वेश्चन करना है। 30 नंबर का ऑब्जेक्टिव और 50 नंबर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन उनको करना है। ये है 2024 एग्जामिनेशन वाले के लिए। 2024 एग्जामिनेशन वाले के लिए है कि क्या करना है उसको कि 30 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर करना है और 50 नंबर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर करना है। लेकिन दोनों आंसर एक ही आंसर बुक में होगा, आंसर बुकलेट जिसको हम लोग बोलते हैं, कॉपी में होगा। ओएमआर सीट उनको नहीं मिलेगा, याद रखना। यहाँ लिखा है ओएमआर सीट नहीं चाहिए उनको। यानी पहले जो एग्जाम होता था उसमें दो मिलता था, ओएमआर सीट अलग मिलता था और क्वेश्चन बुकलेट मतलब आंसर सीट अलग मिलता था। इस बार ओएमआर सीट नहीं मिलेगा, आंसर सीट में ही आपको 30 क्वेश्चन का आंसर ऑब्जेक्टिव का करना है। जैसे हम लोग पहले लिखते थे 1 नंबर का आंसर, 2 नंबर का आंसर, 3 नंबर का आंसर, 4 नंबर का आंसर, वैसे आपको 30 का ऑब्जेक्टिव का आंसर करना है और 50 सब्जेक्टिव का आंसर करना है, इसको याद रखना है। लेकिन जो 2025 में परीक्षा देने वाले हैं, यानी जो बच्चे अभी क्लास 11th में हैं, ये नोटिस उनके लिए भी है। जो क्लास 11th वाले बच्चे हैं उनका जब 2025 में फाइनल एग्जाम होगा ट्वेल्थ का और टेंथ का, तो टेंथ और ट्वेल्थ का जो 2025 में फाइनल एग्जाम होगा यानी अगले साल, उसके अगले साल 2025 में जो फाइनल एग्जाम होगा उसमें ऑब्जेक्टिव 20 ही कर दिया है, यानी 20 ऑब्जेक्टिव और 60 सब्जेक्टिव। इसका मतलब है कि 2025 में जो एग्जाम देने वाले हैं टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनको सब्जेक्टिव ज़्यादा पढ़ना होगा, ऑब्जेक्टिव कम पढ़ना होगा, क्योंकि 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव और 60 नंबर का सब्जेक्टिव कर दिया गया 2025 एग्जाम के लिए, और 2024 के लिए 30 नंबर का ऑब्जेक्टिव और 50 नंबर का सब्जेक्टिव कर दिया गया है। कोई दिक्कत है? यहाँ साफ लिखा है जैक बोर्ड की आयोजित बैठक में हुआ फैसला, मैट्रिक इंटर की परीक्षा पैटर्न और अंकों में हुआ बदलाव। 2024 में 50 अंक का लिखित परीक्षा और 30 अंक का ऑब्जेक्टिव और 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। 2022-23 में हुई थी अलग पैटर्न में परीक्षा, यानी 2 साल अलग पैटर्न में परीक्षा हुआ तो 2022 और 23, और 2024 से फिर से पुराने पैटर्न में हम लोग चले। ये था 2022-23 का पैटर्न। 2024 में हम लोगों को अलग पैटर्न में जाना। ये सिर्फ याद रखना कि मैट्रिक और इंटर के लिए यानी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए, जो अभी क्लास इलेवेंथ में है उनके लिए कोई ऐसा नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है। तो उम्मीद है कि जो क्लास इलेवेंथ में अभी है उनका सारा का सारा एग्ज़ाम एमसीक्यू मोड में होगा। जो अभी क्लास इलेवेंथ में है और जिनका क्लास इलेवेंथ 2024 में एग्ज़ाम देंगे, जो क्लास इलेवेंथ के लिए आर्ट्स साइंस कॉमर्स, उनका एग्जामिनेशन एमसीक्यू मोड में ही होगा, ऐसा अभी तक जैक का नोटिफिकेशन है। जब भी नया नोटिफिकेशन आएगा तो शायद अगर चेंज होगा चेंज करेगा, लेकिन लगभग मुझे उम्मीद है कि आप इलेवेंथ क्लास का एग्ज़ाम एमसीक्यू मोड में ही होगा। अगले साल से कुछ इसमें पैटर्न बदला जा सकता है। तो ये नोटिफिकेशन देख लीजिएगा और इसको हमेशा याद रखिएगा। और मैं फिर एक बात और बता दूं, जो स्टूडेंट आर्ट्स साइंस कॉमर्स के हैं, खास करके आर्ट्स और कॉमर्स के और क्लास ट्वेल्थ में हैं, तो उनके लिए Commerce World Hazaribag पूरा नोट्स, जिसको हम लोग गैस पेपर बोलिए, नोट्स बोलिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बोलिए, वो सारा लेकर आ रहा है। उसके लिए क्या करना होगा, प्ले स्टोर में जाना होगा, Commerce World Hazaribag का ऐप इंस्टॉल करना होगा। वहाँ पे आप ट्वेल्थ आर्ट्स कर दो, ट्वेल्थ कॉमर्स कर दो, नोट्स ढूंढोगे तो वहाँ पे मिल जाएगा। दो सौ रुपये के अंदर हर सब्जेक्ट का नोट्स, हर सब्जेक्ट का MCQ question, previous year question, question bank, ये सारा चीज़ अवेलेबल है। इतना कंटेंट हमने दे दिया है दो सौ रुपये के अंदर सारे सब्जेक्ट का। सारे सब्जेक्ट का अगर दो सौ देखें तो एक सब्जेक्ट का कितना पड़ेगा, अगर पांच सब्जेक्ट की बात करें तो दो सौ तो एक सब्जेक्ट का तीस से चालीस रुपया, उतने में तो शर्मा वर्मा गेस पेपर मिल जाता है। और शर्मा वर्मा गेस पेपर का कोई भरोसा नहीं, हमारे पास पूरे कंटेंट आपके दिए हुए हैं। तो सारे कंटेंट, सारा पूरा नोट्स है ए टू जेड, पूरा एमसीक्यू है, उसके साथ हम लोग क्वेश्चन बैंक डाले हुए हैं, उसके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डाले हैं, और साथ ही साथ हम लोगों का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आंसर पूरा डाला रहेगा, ताकि आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा। अगर आप नोट्स परचेज करना चाहते हैं तो Commerce World Hazaribag का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, और ऐप इंस्टॉल करने के बाद लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप स्टोर में जाएंगे और ऊपर सर्च बॉक्स में सर्च करेंगे twelfth commerce notes, twelfth arts notes, आपको वो कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। आप वहां से बाई कर सकते हैं। अगर कोई परेशानी हुई तो उसी एप्लीकेशन में मेरा नाम दिया हुआ है, कॉल में वहां पे जाएंगे तो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। वहाँ साफ लिखा रहता है कॉन्टैक्ट टू ट्यूटर, तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वैसे मैं अपना नंबर भी आपको दे दिए जाता हूँ, अगर कोई परेशानी हुई तो आप इस नंबर पर फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं कि कैसे कोर्स को परचेज करना है। Nine double seven one five eight zero six three two, इस नंबर पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको हर संभव मदद करूंगा। साइंस के लिए इस साल तो अवेलेबल नहीं है, बट आर्ट्स और कॉमर्स के लिए सारे नोट्स हमारे पास अवेलेबल है। अगले साल से साइंस के क्लासेस और साइंस का नोट्स दोनों अवेलेबल हम लोग करेंगे ऑनलाइन मोड में। अभी हमारा ऑनलाइन क्लास भी चल रहा है, उसके लिए अभी डिस्काउंट ऑफर भी चल रहा है। जो बच्चे अभी जुड़ना चाहते हैं वो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लेंगे तो मैं उनको कूपन कोड दे दूंगा, और कम से कम फी में अगर वो चाहते हैं क्लास लेना तो क्लास भी मिलेगा, और अगर नहीं चाहते हैं क्लास लेना तो नोट्स भी आप ले सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ आपको ध्यान देना है। Thank you.